नमस्कार, nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
nagpur महानगर पालिका में कथित वित्तीय अनियमितताओं की जांच के लिए महापौर दयाशंकर तिवारी के निर्देश पर सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे की अध्यक्षता में एक जांच समिति का गठन किया गया था। इस जांच समिति ने गुरुवार को इस प्रकरण की प्रारंभिक जांच रिपोर्ट बंद लिफाफे में महापौर दयाशंकर तिवारी को सौंपी है। इस अवसर पर जांच समिति के अध्यक्ष एवं सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, सदस्य विपक्ष के नेता तानाजी वनवे, सदस्य संदीप जाधव, एडवोकेट संजय बालपांडे, सदस्य वैशाली नारनवरे, सेवानिवृत्त न्यायाधीश SP मुले, उपायुक्त निर्भय जैन, निगम सचिव डॉक्टर रंजना लाड़े भी मौजूद थी। इस अवसर पर पत्रकारों से चर्चा करते हुए महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि इस जांच का दायरा बड़ा होने के कारण इसके लिए अधिक समय की जरूरत है। चूँकि मनपा का कार्यकाल 4 मार्च को समाप्त हो रहा है, इस कारण समिति ने अपनी प्रारंभिक रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी है। यह रिपोर्ट आगामी सभागृह की बैठक में पेश कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई के निर्देश दिए जाएंगे। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी nagpur शहर की ओर से गणेशपेठ स्थित कार्यालय में राज्य साहेब जलसंपदा मंत्री व राकापा प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल तथा पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं सांसद प्रफुल्ल पटेल का जन्मदिन हर्षोल्लास से मनाया गया। कार्यक्रम के आयोजक संतोष सिंह थे। इस अवसर पर शेखर सावरबांधे, प्रशांत पवार, जानबा मस्के, रमेश फुले, लक्ष्मी सावरकर, शैलेंद्र तिवारी, श्रीकांत घोगरे, रमन ठौकर, महेंद्र भांगे, शिव भेंडे, बबीता मेहर, सतीश इटकेलवार, रुद्र धाकड़े, राजेश पाटिल, राजा बैग, राजेश तिवारी, ज्योति लिंगायत, सुनीता खत्री, सीमा चारबे, शबाना सैयद, शीतल डोंगरे, संगीता खोबरागड़े, किरण दीडशे, रेशमा पानतावने, सुकेशनी नारनवरे, भारती गायधने, प्रिया मुडफले, बालबुदे गुरुजी, संजय वाणी, अजहर पटेल, आशुतोष बेलेकर, अनिल बोकड़े, तौसीफ शेख, सूफी टाइगर, संजय धापोड़कर, सुशांत पाली, चंद्रकांत नाइक आदि कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण उपस्थित थे। मेट्रो रेल सुरक्षा आयुक्त CMRS जनक कुमार गर्ग के नेतृत्व में टीम nagpur मेट्रो कार्य का निरीक्षण करने के लिए आज से 3 दिनों का दौरा करेगी। टीम अपने 3 दिवसीय प्रवास के रीच 4 यानी सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर तक मेट्रो स्टेशनों का निरीक्षण करेगी, जो मेट्रो ट्रेन संचालन के लिए तैयार है। CMRS team के साथ आज nagpur पहुंचेगी। पहले दिन वे चर्चा करेंगे और प्रेजेंटेशन देखेंगे। 19 फरवरी को कमिश्नर व उनकी टीम इस मार्ग के मेट्रो स्टेशन और रोलिंग स्टॉक, ट्रैक, OHE आदि का निरीक्षण करेंगे। निरीक्षण के दौरान टीम में ऋषभ द्विवेदी, चंदन कुमार nagpur दौरे के दौरान CMRS Garg के साथ होंगे। उल्लेखनीय है कि रीच 2 में cotton market, nagpur railway station, Dosar Vaishya Chowk, Agrasen Chowk, Chitaroli, telephone exchange, Ambedkar Chowk, Vaishno Devi Chowk, Prajapati Chowk station है। सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन के बीच 8.5 किलोमीटर के रूट पर कुल 9 मेट्रो स्टेशन है।
सेंट्रल एवेन्यू nagpur के पूर्वी और पश्चिमी हिस्सों के लिए एक प्रमुख और व्यावसायिक मार्ग है। इस मेट्रो लाइन से सटे गांधीबाग, इतवारी, मस्कासात आदि प्रमुख बाजार क्षेत्र है। संसार में सुख, शांति और आनंद की प्राप्ति सिर्फ धर्म के माध्यम से ही होगी। यह उद्गार जयकीर्ति गुरुदेव ने श्री पार्श्व प्रभु दिगंबर जैन मोठे मंदिर के इंद्र भवन इतवारी nagpur में अपने उद्बोधन में कहा। धर्मात्मा के बिना धर्म नहीं टिकता। धर्मात्मा के सिवा न पहले था, न अभी है, न आगे होगा। इसका अंतिम फल मोक्ष होता है। निगोद में मरने जीने के सिवा कुछ नहीं है। इसको रोकने का कोई उपाय नहीं है। धोखे और अन्याय से यदि कोई जीवन यापन करे तो वह हमेशा के लिए निगोद में ही रहता है। जैसा चना भूनते समय कुछ चने कढ़ाई से बाहर निकल कर आ जाते हैं, उसी प्रकार कोई जीव बाहर आ जाए तो फिर वह एक इंद्रिय जीव फिर आगे कीड़े मकोड़े आदि प्राणी बनकर और फिर आखिरकार बड़े मुश्किल से अनेक जन्म पाते हुए मनुष्य बनकर जन्म लेता है। उसमें भी जैन धर्म मिलना बहुत कठिन है। अतः सत्यवचन अपनाए, नेक कार्य करते हुए मोक्ष प्राप्ति की ओर बढ़े, अन्यथा मनुष्य को संसार में परिभ्रमण करते रहना पड़ता है। वरिष्ठ नगर सेविका आभा बिज्जू पांडे ने परम पूज्य जयकीर्ति गुरुदेव से आशीर्वाद प्राप्त किया। उन्होंने अपने उद्बोधन में कहा, इस ऊर्जा से पूरे साल भर की थकान दूर हो जाती है। आभा पांडे को हाल ही में maharashtra के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी द्वारा राज्य महिला आयोग पर सदस्य नियुक्ति कर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी प्रदान की गई। उन्हें संपूर्ण vidarbha की जिम्मेदारी दी गई है। इस अवसर पर सकल जैन समाज की ओर से उनका स्वागत समीक्षा जोहरापुरकर, संगीता पेंडारी, नीता पेंडारी ने शॉल एवं श्रीफल देकर किया और गुरुदेव ने उन्हें उज्जवल भविष्य एवं आगामी कार्यों में सफलता के लिए आशीर्वाद प्रदान किया। कार्यक्रम के बारे में विस्तृत जानकारी प्रचार प्रसार मंत्री हीराचंद मिश्री कोटकर ने दी। अजनी पुलिस थाना अंतर्गत रामेश्वरी स्थित बांते सुपर बाजार के संचालक मनोहर महादेवराव बांते ने गुरुवार करीब 11 बजे के दौरान अपने ही घर में फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार सुबह बांते की भांजी का खरबी में विवाह समारोह था, जिसके चलते पूरा बांते परिवार शादी समारोह में मौजूद था। उस समय मनोहर बांते घर में अकेले मौजूद थे। शादी समारोह में आने के लिए मृतक के भाई शरद बांते ने फोन किया, परंतु कोई उत्तर न मिलने के बाद उन्होंने सुपर बाजार के कर्मचारी को फोन कर घर जाने के लिए कहा। सुपर बाजार से एक कर्मचारी तब उनके घर गया, परंतु दरवाजा अंदर से बंद था। काफी देर तक डोरबेल बजाने के बाद भी जब अंदर से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली, तब कर्मचारी ने इसकी जानकारी मनोहर के भाई को दी। कुछ अनिष्ट होने की आशंका के चलते पूरा परिवार शादी समारोह से घर पहुंचा। दरवाजा तोड़कर जब अंदर पहुंचे तब उन्हें पंखे से लटका हुआ मनोहर का शव दिखाई दिया।
जिले में corona की तीव्रता शांत होने की कगार पर दिखाई दे रही है। गुरुवार को एक दिन में 487 मरीजों को छुट्टी मिलने के साथ ही अब जिले में केवल 2061 एक्टिव केसेस ही शेष है। पिछले माह यह आंकड़ा 5 आंकड़ों के साथ चिंताजनक स्थिति में था। इसके साथ ही एक दिन में 7,455 सैंपलों की जांच में 175 लोग corona पॉजिटिव पाए गए हैं। एक दिन में मिले 175 नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के 84 पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के 83 तथा जिले से बाहर के 8 पॉजिटिव मरीज इन आंकड़ों में शामिल है। भले ही शहर में corona के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले 24 घंटे में nagpur जिले में 487 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के 280 मरीज, nagpur ग्रामीण के 207 मरीजों का समावेश है। जिले में मौजूद 2061 एक्टिव केसेस में nagpur शहर के 1272 केसेस व nagpur ग्रामीण के 831 केसेस का समावेश है। खापा पुलिस और वन कर्मचारियों द्वारा की गई संयुक्त कार्रवाई के दौरान वन परिक्षेत्र अंतर्गत खापा गांव में हिरन के मांस के साथ पकड़े गए 4 आरोपियों को जमानत मिली है, जबकि 3 कछुओं को पकड़कर उनकी तस्करी करने का आरोपी अभी तक फरार है। बता दें कि गुप्त जानकारी के आधार पर तीनों विभागों की टीम ने संयुक्त रूप से खापा गांव के वार्ड क्रमांक 3 डोंगेघाट परिसर में छापा मारा था। इस दौरान सुरेश शेंडे के घर से 3 कछुए तथा लखन मुरलीधर तुमाने के घर के पास हिरन का मांस बरामद किया गया था। इस पूरी कार्रवाई के दौरान आरोपी प्रभु किशन काले, दिनेश दशरथ बन, धनराम बन तथा खापा निवासी लखन तुमाने को मांस के साथ 14 फरवरी को गिरफ्तार किया गया था। वन विभाग ने इन आरोपियों को 2 दिन की रिमांड अवधि समाप्त होने पर अदालत में पेश किया, जहां से चारों आरोपियों को जमानत मिली है, जबकि कछुआ तस्करी का आरोपी सुरेश शेंडे अभी तक फरार है। यह कार्रवाई RFO Sachin Athawale के नेतृत्व में स्थानीय वन विभाग के कर्मचारियों ने की। सदर पुलिस थाने के अंतर्गत गड्डी गोदाम परिसर में पिछले कुछ दिनों से चोरी के कई मामले सामने आ रहे थे, जिसके चलते ही वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक विनोद चौधरी द्वारा अपनी DB team को इस परिसर में गश्त बढ़ाने और आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों पर नजर रखने के निर्देश दिए थे। DB team के इंचार्ज पुलिस उपनिरीक्षक कृष्णा पुलेवाड़ अपनी टीम के साथ परिसर में पेट्रोलिंग कर रहे थे। उसी दौरान आरोपी सूरज सिद्धार्थ सोमकुवर मैत्री कॉलोनी कपिल नगर निवासी चोरी की एक दो पहिया गाड़ी पर जाते हुए संदिग्ध अवस्था में पुलिस को दिखाई दिया। जब उसको रुकवाकर पूछताछ की गई तो उसके पास मिली गाड़ी चोरी की निकली। थाने ले जाकर जब उसके आपराधिक रिकॉर्ड को खंगाला गया तो उसके ऊपर चोरी के करीब 18 मामले दाखिल होने की जानकारी मिली, जिसके बाद उसे हिरासत में लेकर पुलिस थाने लेकर आए। आरोपी ने पूछताछ में पिछले 3 दिनों में ही चोरी की 3 घटनाओं को गड्डी गोदाम परिसर में अंजाम देने की बात भी कबूल की, जिसके बाद पुलिस ने चोरी की 2 दुपहिया गाड़ियों सहित करीब 2,80,000 रुपए के माल को भी आरोपी की निशानदेही पर बरामद किया है।
महात्मा गांधी के शांति अहिंसा जन आंदोलन स्थल पूर्वी चंपारण मोतिहारी शहर बिहार के चरखा पार्क स्थित राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की ऐतिहासिक प्रतिमा को कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा तोड़फोड़ कर द्वेष व हिंसा फैलाने की साजिश का महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच ने वेराइटी चौक सीताबर्डी nagpur में घोर निषेध किया। निषेध सभा की अध्यक्षता शहर के वरिष्ठ समाजसेवी एवं महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच के राष्ट्रीय मार्गदर्शक गोविंद भाई पोद्दार ने सभी राज्यों की सरकारों से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी सहित सभी महापुरुषों की प्रतिमाओं की सुरक्षा पर विशेष ध्यान देने की मांग की। निषेध सभा को महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच के nagpur महानगर संयोजक एडवोकेट अनुपम पांडे, विजय कुरियावंशी ने भी संबोधित किया। निषेध सभा में पूर्व पार्षद राजेश जरगर, मुकेश गांधी, राजा मिश्रा, उमेश चौहान, अजय सूर्यवंशी, रामानंद राय, पवन जाजोदिया, गजानन बागमारे एवं सुरेंद्र प्रसाद, मंथन डांगरे, हर्षल बावरिया आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।